हेलो बच्चों, स्वागत है आपका इस YouTube channel में। मैं Rahul Garud स्वागत करता हूँ आपका इस चैनल के ऊपर जिसका नाम है इलाइट लर्निंग। ठीक है दोस्तों, आज के वीडियो में मैं आपके लिए लेके आया हूँ Radiation टॉपिक का फुल एक्सप्लेनेशन। आज के वीडियो में हम देखेंगे कि Radiation में किस टाइप के Radiation होते हैं, how energies are incident on to the objects, how they are reflected, transmitted and absorbed. Okay, तो इसका बेसिक अंडरस्टैंडिंग आज के वीडियो में हम देखेंगे और कंटिन्यू करते हुए आगे सारे Radiation के लॉज भी डिटेल में पढ़ेंगे। ठीक है दोस्तों, तो चलिए शुरू करेंगे आज का video basic introduction of radiation. तब तक अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो क्या करना है आपको तो पता ही है, और बेल आइकन को हिट करना मत भूलना। क्यों हिट करना है आप तो जानकार नागरिक हो यार, मैं कब तक एक्सप्लेन करते रहूंगा क्यों हिट करना है तो। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो जिसमें हम देखेंगे इंट्रोडक्शन ऑफ Radiation. Radiation क्या होता है? Radiation is an amount of energy which is released in the form of waves. समझ में आ रही है बात? कोई भी एनर्जी, कोई भी ऑब्जेक्ट जब वेव्स के फॉर्म में रिलीज करता है, किसके फॉर्म में? वेव्स के फॉर्म में रिलीज करता है, तब उसको कहते हैं हम Radiation. Radiation का बेसिक लॉ क्या कहता है आपको पता है? जानोगे तो हैरान हो जाओगे। वो लॉ ये कहता है कि each and every object which is having more than absolute zero temperature, absolute zero temperature से ज्यादा अगर किसी बॉडी का टेम्परेचर है, then the body is definitely going to radiate some amount of energy. इसका मतलब ये है कि आपके हाथ में जो मोबाइल है, आप खुद जो आपके बाजू में जो कुछ भी पर्सन बैठा है, या फिर मैं जो यहाँ पे आपको पढ़ा रहा हूँ, हम सब कुछ ना कुछ एनर्जी वेव्स के फॉर्म में रेडिएट कर रहे हैं, मानो या ना मानो। लॉ तो यही कहता है। और इसका एग्जैक्ट मीनिंग अगर आप एग्जैक्ट अंडरस्टैंडिंग देखोगे मॉलिक्यूलर स्ट्रक्चर के बेसिस के ऊपर, तो आपको भी पता चलेगा कि कोई भी बॉडी जब एब्सोल्यूट जीरो टेम्परेचर से आगे के टेम्परेचर पे होती है तब वो एनर्जी रेडिएट कर सकती है और करती ही है। ठीक है, तो ये एब्सोल्यूट जीरो टेम्परेचर क्या है? तो पहले जमाने में बहुत सारी भिड़ंत हो चुकी थी कि एब्सोल्यूट जीरो टेम्परेचर क्या है। तो एब्सोल्यूट जीरो टेम्परेचर होता है एब्सोल्यूट स्केल का जीरो टेम्परेचर। ये एब्सोल्यूट टेम्परेचर स्केल क्या है? तो absolute temperature scale degree Celsius scale नहीं है, वो है केल्विन स्केल। तो केल्विन स्केल के ऊपर एब्सोल्यूट जीरो टेम्परेचर जब आएगा तब बॉडी होगी एब्सोल्यूट जीरो टेम्परेचर के ऊपर, और बॉडी का इंटरनल एनर्जी एकदम से हो जाएगा जीरो।
और बॉडी जो है कुछ भी एनर्जी रेडिएट नहीं करेगी। समझ में आ रही है बात? तो एब्सोल्यूट जीरो टेम्परेचर मतलब क्या होता है? -273.15 डिग्री केल्विन। इतना टेम्परेचर अगर आपका हो गया तो आप एनर्जी रेडिएट नहीं करोगे। ठीक है, तो Radiation क्या है समझ में आया दोस्तों? Radiation मतलब जो कुछ भी एनर्जी कोई भी बॉडी रिलीज कर रही होती है ड्यू टू इट्स टेम्परेचर, क्योंकि उसके पास कुछ ना कुछ टेम्परेचर होगा तब उसको कहेंगे हम Radiation. मतलब भी आपको समझ गया होगा कि कोई भी बॉडी का कितना भी टेम्परेचर हो लेकिन उसका जीरो टेम्परेचर नहीं चाहिए, तो उसके इंटरमोलिकुलर स्ट्रक्चर के अंदर कुछ ना कुछ एनर्जी रहेगी, उसको कहेंगे हम इंटरनल एनर्जी, जिसकी वजह से वो बॉडी कुछ ना कुछ एनर्जी एटमॉस्फेयर में हमेशा रिलीज करेगी और उसी को हम कहेंगे Radiation, RADIATION। समझ में आया? तो जैसा आपने अभी समझ लिया तो आगे हम देखेंगे ये Radiation की शुरुआत कैसे होती है। तो कोई भी बॉडी को रेडिएशंस प्रोड्यूस करने के लिए, ज्यादा अमाउंट के रेडिएशंस देने के लिए कुछ ना कुछ खुद के पास एनर्जी होना जरूरी है। मतलब उस बॉडी का टेम्परेचर बढ़ना चाहिए, क्योंकि डेफिनेशन में ही हमने पढ़ा कि Radiation मतलब energy radiated due to temperature of the body. तो टेम्परेचर किसी भी बॉडी का इंक्रीज होगा तो बॉडी एनर्जी Radiation ज्यादा प्रोड्यूस कर सकती है। अगर बॉडी का टेम्परेचर निचली तरफ चला गया, मतलब कम होता गया, तो वो Radiation कम कम कर सकता है और एब्सोल्यूट जीरो टेम्परेचर पे वो Radiation क्या करता है, Radiation नहीं कर सकता एब्सोल्यूट जीरो टेम्परेचर पे। समझ में आ रही है बात? तो यहाँ पे देखो, आपको मैंने एक फिगर दिया हुआ है जिसमें एक ऑब्जेक्ट लिया है हमने रेक्टेंगुलर फॉर्म में, कोई भी ऑब्जेक्ट कंसीडर कर सकते हो आप आपके सराउंडिंग का। सपोज उसके ऊपर एनर्जी इंसिडेंट हो रही है Q amount की, कितने अमाउंट की, कैपिटल Q amount की एनर्जी जो है उसके ऊपर इंसिडेंट हो रही है, तो Q जो है इंसिडेंट एनर्जी। तो वो जो ऑब्जेक्ट होता है उसके अंदर क्या होता है, तो पहले वो जो इंसिडेंट एनर्जी होती है उसको वो ऑब्जेक्ट कुछ ना कुछ रिस्पॉन्स देता है, और वो जो रिस्पॉन्स होता है वो तीन टाइप्स में दिया जाता है। तो उसमें पहला टाइप है एनर्जी समवॉट इन, जो कुछ भी इंसिडेंट एनर्जी है ना उसमें से कुछ ना कुछ पार्ट जो होता है रिफ्लेक्ट किया जाता है। ठीक है, तो जिसको हमने दिखाया है Q suffix R से। तो Q suffix R is the amount of energy reflected. कुछ एनर्जी वो ऑब्जेक्ट क्या करता है, खुद के पास रख लेता है, जिसको कहेंगे हम एब्जॉर्ब्ड एनर्जी। तो इसको तो एरो दिखा नहीं सकते, उसने निगल लिया है उस एनर्जी को, तो कहाँ पे दिखाएंगे भैया, किधर से निकला है और कहाँ पे जाके छोड़ेगा हमें नहीं पता। ठीक है, तो QA is absorbed energy. तो समझ में आया क्या कर रहा है वो? पहले तो Q amount की एनर्जी इंसिडेंट हुई है, फिर QR amount की एनर्जी उसने उसमें से रिफ्लेक्ट कर दी, QA amount की एनर्जी उसने एब्जॉर्ब कर दी। अगर उसके बाद अगर Q amount की एनर्जी में से कुछ पार्ट बचा है तो उतनी एनर्जी वो सामने की तरफ ट्रांसफर कर देगा। उतनी एनर्जी क्या करेगा वो सामने की तरफ ट्रांसफर कर देगा, उसको कहेंगे हम ट्रांसमिटेड एनर्जी। ठीक है, तो हमने 9th standard में हो या 10th standard में हो, अपने अपने सिलेबस के हिसाब से एक बहुत ही बेहतरीन लॉ पढ़ रखा होता है जूनियर क्लासेस के अंदर। क्या होता है वो? Law of conservation of energy. Law of conservation of energy क्या कहता है? Energy of the universe is always constant. ये कहता है। पहला बेसिक स्टेटमेंट उसका वो है कि यूनिवर्स का एनर्जी जो है वो हमेशा कांस्टेंट रहेगा। उसी का मीनिंग क्या है? किसी भी सिस्टम की एनर्जी जो है वो कांस्टेंट रहती है। ठीक है, ये भी उसी का मतलब। ठीक है, और एक स्टेटमेंट आप बना सकते हो, energy can neither be created, can not be destroyed, but it can only be transferred from one form to another form. ठीक है, ये तीनों स्टेटमेंट किसके हैं? Law of conservation of energy के। तो law of conservation of energy अगर हमने यहाँ पे अप्लाई कर दिया तो यहाँ पे देखो आप, Q amount की एनर्जी बाहर से इंसिडेंट हुई, उसमें से QR amount reflect हो गया, QA amount absorb हो गया और QT amount transfer हो गया। इसका मतलब क्या है? अगर आपने जो कुछ भी लेटर सेक्शन में हुआ है उसको ऐड करोगे, मतलब energy absorbed plus energy reflected plus energy transmitted, इनको ऐड करोगे तो वो किसके बराबर चाहिए? एक्सटर्नल जो एनर्जी इनपुट हुआ है उसके बराबर। यही होता है law of conservation of energy. तो नीचे आपको लिख के दिया है Q is equal to QA plus QR plus QT। इसका मतलब क्या है? External energy incident onto the body is equal to energy absorbed plus energy reflected plus energy transmitted. ठीक है, तो दुनिया के अंदर जितनी भी बॉडीज है, मतलब जितने भी मटेरियल है, मेटल है, नॉन मेटल है, प्लास्टिक है, सीमेंट है, स्टील है, हम भी तो मटेरियल है दुनिया के अंदर, और हमारे शरीर के ऊपर जो कुछ भी ड्रेसेस है वो भी एक तरीके के मटेरियल है। तो इन सारे मटेरियल्स का या फिर सारे मैटर का, जो कुछ भी मैटर के अंदर मटेरियल्स आ रहे, सबके लिए ये जो प्रॉपर्टी है, energy absorption, energy release, energy transmission, ये प्रॉपर्टी अलग अलग तरीके की है। मतलब कुछ मटेरियल ऐसे हैं जो एनर्जी को सिर्फ रिफ्लेक्ट करते हैं ज्यादातर, कुछ मटेरियल ऐसे हैं जो एनर्जी को सिर्फ एब्जॉर्ब करते हैं, कुछ मटेरियल ऐसे हैं जो एनर्जी को सिर्फ ट्रांसमिट कर सकते हैं। ठीक है, तो वो उनका बेसिक प्रॉपर्टी है, मॉलिक्यूलर स्ट्रक्चर की वजह से हो सकता है उनके अंदर वो प्रॉपर्टी। तो यहाँ पे हमें फाइंड आउट करना होता है कि कौन सा मटेरियल ज्यादा एनर्जी एब्जॉर्ब कर सकता है, कौन सा मटेरियल ज्यादा एनर्जी रिफ्लेक्ट कर सकता है, कौन सा मटेरियल ज्यादा एनर्जी ट्रांसमिट कर सकता है। ठीक है दोस्तों, तो एग्जाम्पल के लिए मैं आपको बता सकता हूँ कि अगर आप धूप में खड़े हो, ठीक है, और आपके साथ आपके दो दोस्त भी खड़े हैं, ठीक है, तो आपने पहना है ब्लैक शर्ट, आपके दूसरे वाले दोस्त ने पहना है व्हाइट शर्ट और तीसरे वाले दोस्त ने कुछ अलग कलर का ड्रेस पहना है, मतलब ब्लैक व्हाइट छोड़ के। तो जिसने ब्लैक कलर पहना है उसको हीट जो फील आएगा, हीट का जो कुछ भी हीट का, गर्मी का फीलिंग आएगा वो सबसे ज्यादा होगा। क्यों? Because उसका शर्ट Absorption का काम ज्यादा करता है। तो जनरली ओवरऑल अगर देखा जाए तो ब्लैक कलर के जो कुछ भी बॉडीज होती है वो ज्यादा Absorption का काम करती है, ज्यादातर एनर्जी वो एब्जॉर्ब करती है। वेयर व्हाइट कलर का जिसने शर्ट पहना है उसको ऐसा लगेगा कि उसके ऊपर ज्यादा एनर्जी इंसिडेंट नहीं हो रही है, मतलब उसमें से एनर्जी ज्यादातर रिफ्लेक्ट हो जाएगी। तो व्हाइट कलर जो होता है ज्यादातर रिफ्लेक्टर का काम करता है, ज्यादा एनर्जी वो रिफ्लेक्ट करता है। और जो कुछ भी अलग कलर का शर्ट पहना हुआ बंदा है उसको मतलब ज्यादा हीट भी फील नहीं होगी और ऐसे भी नहीं लगेगा कि हीट बहुत कम है। मतलब उसको अगर देखा जाए तो coefficient of reflected energy, transmitted energy, absorbed energy लगभग उसके लिए सेम आ सकता है। तो ऐसे अलग अलग मटेरियल के लिए ये जो कुछ भी Absorption एनर्जी, ट्रांसमिटेड एनर्जी और रिफ्लेक्टेड एनर्जी का अमाउंट है वो सबके लिए अलग है। ठीक है, तो उसकी के हिसाब से हम तीन टाइप के कोएफिशिएंट्स यहाँ पे डिफाइन करते हैं इस चैप्टर के अंदर, तो उनको हम अभी देखेंगे। ठीक है, तो पहला है coefficient of absorption. Coefficient of absorption क्या है? तो यहाँ पे फिगर में जो कुछ भी आपको जैसे मैंने एक्सप्लेन किया कि कुछ एनर्जी जो है इंसिडेंट में से एब्जॉर्ब होने वाली है, तो कोएफिशिएंट ऑफ Absorption क्या कहता है कि कितनी एनर्जी अमाउंट हुई है डिवाइडेड बाय कितनी एनर्जी इंसिडेंट हुई है, ये रेशो अगर कैलकुलेट करोगे तो वो होगा कोएफिशिएंट ऑफ Absorption. ठीक है, अगर बुकिश लैंग्वेज में उसको डेफिनेशन देना चाहते हो आप तो उसको डिफाइन किया जाएगा energy absorbed per unit energy incident onto the body is called as coefficient of absorption, which is denoted by alpha, and formula is alpha is equal to QA upon Q, energy absorbed upon energy incident. तो ये कभी भी 100% से ज्यादा हो सकता है क्या? नहीं हो सकता। Law of conservation of energy क्या होता कहता है, जितना एनर्जी आएगा उनमें से या तो पूरा एब्जॉर्ब हो सकता है या फिर उसमें से कम एब्जॉर्ब होगा, ज्यादा थोड़ी ना होगा। ठीक है, तो वो ज्यादा से ज्यादा 100% या फिर 1 हो सकता है।
उसी संदर्भ में बनता है दूसरा कोएफिशिएंट जिसको कहते हैं हम कोएफिशिएंट ऑफ Reflection. तो जैसे हमने कोएफिशिएंट ऑफ Absorption का डिफाइन किया वो रिलेटेड था एब्जॉर्ब्ड एनर्जी से, वैसे ही कोएफिशिएंट ऑफ Reflection जो है रिफ्लेक्टेड एनर्जी से रिलेटेड रहेगा। तो कोएफिशिएंट ऑफ Reflection का डेफिनेशन क्या होगा दोस्तों? Coefficient of reflection is defined as the ratio of energy reflected per unit energy incident onto the body will be called as coefficient of reflection. जैसे कि फॉर्मूले में दिया है, गैमा और आर भी बोल सकते हो उसको, R equal to QR upon Q, that is energy reflected upon energy incident. इसका मतलब क्या होगा, जितनी भी एनर्जी ऑब्जेक्ट ने रिफ्लेक्ट की है, ठीक है, तो कितनी इंसिडेंट हुई थी उसमें से कितनी उसने रिफ्लेक्ट की है, that will be called as coefficient of reflection. इसका भी वैल्यू ज्यादा से ज्यादा 100% हो सकता है या फिर उससे कम हो सकता है। अगर नंबर्स में देखेंगे तो यूनिटी हो सकता है 1 या फिर उससे कम। लास्ट देखेंगे हम कोएफिशिएंट ऑफ Transmission. ठीक है दोस्तों, कोएफिशिएंट ऑफ Transmission में क्या देखना है हमें कि जितनी एनर्जी इंसिडेंट हुई है उसमें से कितनी एनर्जी यहां से बॉडी जो है एक जगह से दूसरी जगह पे ट्रांसमिट कर सकता है। तो कोएफिशिएंट ऑफ Transmission का डेफिनेशन क्या होगा, जैसे हमने कोएफिशिएंट ऑफ Absorption अल्फा और कोएफिशिएंट ऑफ Reflection gamma को डिफाइन किया है, उसी टाइप में हम डिफाइन करेंगे coefficient of transmission that is T। और उसका डेफिनेशन क्या होगा, the ratio of energy transmitted per unit energy incident onto the body will be called as the coefficient of transmission, which will be given by the formula T equal to QT upon Q. QT is energy transmitted, Q is the energy incident. ठीक है, तो जैसे हमने law of conservation of energy से ऊपर पहला इक्वेशन लिखा है Q equal to QA plus QR plus QT by law of conservation of energy. ठीक है, तो यहाँ पे सारे टर्म्स को राइट हैंड साइड में अगर हमने Q से डिवाइड कर दिया और लेफ्ट हैंड साइड में भी Q से डिवाइड कर दिया तो क्या मिलेगा हमें, Q upon Q equal to QA upon Q plus QR upon Q plus QT upon Q। तो सीधा सीधा हमें रिलेशन ये मिल रहा है Q upon Q equal to 1, QA upon Q equal to alpha, QR upon QT, Q equal to R और gamma, QT upon Q equal to T। तो आपको क्या मिल रहा है, alpha plus gamma that is also called as R। यहाँ पे हम R भी ले सकते हैं क्योंकि कोएफिशिएंट ऑफ Reflection. तो alpha plus R plus T can be written as equal to 1। So total of coefficient of absorption plus coefficient of reflection plus coefficient of transmission should be 1। ठीक है दोस्तों, अगले वीडियो में हम कंटिन्यू करेंगे क्या होती है ब्लैक बॉडी।
कहां से ऑब्जेक्ट जो है ज्यादा Reflection एनर्जी जो है रेडिएट कर सकता है। तो Radiation जो होता है वो ज्यादातर Absorption पे डिपेंड करता है। ठीक है दोस्तों, तो अगले वीडियो में कंटिन्यू करेंगे हम ब्लैक बॉडी क्या होता है, ब्लैक बॉडी के लिए absorption coefficient, reflection coefficient, transmission coefficient क्या होता है, वो सब कुछ डिटेल में देखेंगे अगले वीडियो में। तब तक keep hard working, keep supporting and keep enjoying. अगर आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो क्या कर रहे हो यार, कर दो ना सब्सक्राइब, ठीक है, और बेल आइकन को हिट करना मत भूलना, क्यों आपको तो पता ही। ठीक है दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में लेके अगले कॉन्सेप्ट्स। Thank you.